हेलो फ्रेंड्स मेरा चैनिल दौड़ीगनों के तरप से आप सबको स्वागत है मेरा आज का रेसिपी है गाढ़ा दही घर पे कैसे जमाए जाता है अच्छा दही जमाने के लिए हमें चाहिए स्ट्रेप डेल लीटर फूल क्रीम दूद और टू टेबली स्पून दही पहले ह हमें दूद बॉइल करना है मैंने यह पे डेल लीटर फूल क्रीम दूद लिया है दूद में उबल आ गया है मैंने दो से तीन मिनिट इसको बॉइल कर लिया आभी इस दूद को ऐसे एक बर्तन से दूसरी बर्तन में चार पाच बर शिप्ट करना है ऐसे करने से इसमें थोड़ा जाग आएगा जाग आने से इसमें मलाई अच्छा जमता है ऐसे चार पाच बर करना है अभी इस मिट्टी का बर्तन में डालना है और मिठाई का दुकान में ऐसे बर्तन में दही जमाया जाता है अभी इसको पंखा का नीचे रखके थोड़ा सा ठंडा करना है पंखा का नीचे रखने से इसमें उपर से अच्छा से एक मलाई का मोटा लिया राता है इस दूद को गुनगुना होने तक ठंडा करना है मैंने इहापे टू टेबलिस्पून दही लिया है आभी इसको अच्छा से फेटना है मैंने इस दूद को पंखा का नीचे रखके थोड़ा ठंडा कर लिया मतलब उंगली डाल सकते हैं ऐसे ही ठंडा करना है आभी इसमें कुछ छेत करना है फिर थोड़ा थोड़ा करके दही डालना है आभी इसको ढगन से कभर करके कंबल से मोड़के इसको 7-8 घंटे के लिए रखना है फिर 7-8 घंटा बाद इसको फ्रीज में 2-3 घंटे के लिए रखना है फ्रीज में रखने से दही और भी अच्छा से सेट हो जाता है दही अच्छा से सेट हो गया है इससे बिल्कुल भी पाने नहीं छोड़ता है बस रेडी हो गया है गाढ़ा दही मेरे वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो लाइक कीजिए, कॉमेंट्स कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए